IMED की इस वीडियो में आपका न्यू चैप्टर स्टार्ट करेंगे। आपको हमने पहले भी बताया था कि चैप्टर सेकंड जो है आपका पूरा समाप्त हो चुका है। इसके बाद आपका चैप्टर थर्ड स्टार्ट करने वाले हैं, जो कि है आपका Project Report. जो चैप्टर थर्ड है इसका नाम है Project Report. मतलब कि अगर किसी भी प्रोडक्ट का आप लोग प्रोडक्शन कर रहे हैं तो उसके पहले कुछ रिपोर्ट बनाई जाती हैं, जिसे Project Report के माध्यम से हम समझ सकते हैं। देखिए, Project Report में मतलब ये होता है, अगर आप लोग कोई काम करते हैं तो ऐसा तो है नहीं कि आप सीधे ही, मान लीजिए अगर किसी भी मशीन का कोई पार्ट बना रहे हैं तो आप उसको स्टेप बाय स्टेप बनाएंगे। ऐसा तो है नहीं कि आप लोग अगर मान लीजिए व्हील बना रहे हैं किसी भी फोर व्हील, मतलब फोर व्हील ड्राइव के जो भी वाहन होते हैं उनका व्हील अगर आप बना रहे हैं तो ऐसा तो है नहीं कि आप एक ही बार में पूरा बना लेंगे। आपको पहले सबसे पहले रिम बनाना पड़ेगा, उसके बाद उसके चकती टाइप बनाना है, मतलब डिस्क टाइप बनाना है या सर्कुलर टाइप में कैसा बनाना है, ये सब सोचना पड़ेगा। तो कोई भी प्रोडक्ट बनाने के लिए आपको बहुत कुछ सोचना पड़ता है कि हम कैसे क्या बनाएंगे। तो इन्हीं सब के बारे में डिस्कस करेंगे आज की इस वीडियो में और इस चैप्टर में। इस चैप्टर में आपके तीन या चार ही टॉपिक पढ़ने हैं, जो कि दो लेक्चर में ही आपका यह चैप्टर समाप्त हो जाएगा। उसके बाद आपका नेक्स्ट चैप्टर स्टार्ट किया जाएगा। इसके पहले जितने भी स्टूडेंट्स को IMED का हैंड रिटन नोट्स चाहिए वो लोग तुरंत इस दिए हुए नंबर पे व्हाट्सएप मैसेज ज़रूर करें। आपको यहाँ से सभी जो है pdf नोट्स दिए जाएंगे मैकेनिकल इंजीनियरिंग के स्टूडेंट को। निन्यानवे उन्नीस सत्तासी बावन तिरपन। आपकी जानकारी के लिए बता दें ये सभी नोट्स पेड हैं। आप लोग जैसे ही इस पर मैसेज करेंगे आपको नोट्स दे दिए जाएंगे, आपको पेमेंट करना पड़ेगा। ओके, इस नंबर पे व्हाट्सअप मैसेज करके आप नोट्स ले सकते हैं। नोट्स आपके सिलेबस के अकॉर्डिंग ही बनाए गए हैं। टोटल नोट्स आपको हिंदी लैंग्वेज में ही मिलने वाले हैं। सो आप लोग जल्दी कीजिए, एग्जाम पास में है, आप उस नोट्स से बहुत अच्छे प्रकार से अपनी तैयारी कर सकते हैं। तो चलिए थोड़ा स्टार्ट कर लेते हैं। तो सबसे पहले आपको बता दें आखिर ये सब हम करते क्यों हैं, क्यों हम Project Report करते हैं, क्यों बनाते हैं ये सब। तो देखिए, अगर कोई भी कार्य करना रहता है तो उसके पहले आप किसी प्लानिंग करते हैं। कुछ करना है तो आप सबसे पहले प्लानिंग करते हैं। प्लान करने का मतलब क्या होता है, एक पहले से सोची गई योजना होती है। ओके, जिसके द्वारा हम क्या करते हैं, प्रोडक्ट का निर्माण कैसे करना है, कैसे नहीं करना है, इन सब के बारे में हमें पहले ही जानकारी पता हो जाती है कि हमें किस रास्ते पर चलना है, कैसे हमें क्या काम करना है। ओके, और ये भी होता है कि परियोजना जो रिपोर्ट होती है, जो Project Report होती है, इसके अंतर्गत बहुत कुछ आता है। जैसे कि अगर मान लीजिए किसी प्रोडक्ट का निर्माण करना है, आपको फैक्ट्री स्थापित करना है, फैक्ट्री का इंस्टॉलेशन करना है, तो उसके सबसे पहले स्थान का पता चलता है इसके माध्यम से। उसके बाद इसमें टाइम कितना लगने वाला है ये सब देखा जाएगा, इसमें लेबर्स कितने काम करेंगे ये सब देखा जाएगा, कितना आपका धन खर्च होगा, इन सब का भी हम पूरा विवरण Project Report के ही माध्यम से ज्ञात कर सकते हैं। आपको समझ में क्या आ रहा होगा, आप लोग अपने कॉलेज में प्रोजेक्ट बनाते हैं ठीक, तो प्रोजेक्ट में क्या क्या बहुत सारा सबको दिया जाएगा। फाइनल ईयर में अगर आप पढ़ रहे हैं तो प्रोजेक्ट आपको मिलेगा बनाने के लिए, किसी को कुछ दिया जाएगा, किसी को कुछ दिया जाएगा। तो ऐसा तो है नहीं सीधे ही पहली बार में आप बना लेंगे, आपको योजना बनानी पड़ेगी, ग्रुप अपना बना लेंगे सबसे पहले आप लोग। उसके बाद क्या क्या इंस्ट्रूमेंट्स की आवश्यकता पड़ेगी, हमें कहाँ ड्राइंग करना है, कहाँ राइटिंग करना है, ये सब आपको सोचना पड़ेगा। तो ये सब Project Report के अंतर्गत आपके आने वाले हैं। इसमें जो मोस्ट इम्पॉर्टेंट टॉपिक है आपका वो है Preliminary Project Report, मतलब जो प्रारंभिक परियोजना रिपोर्ट होता है उसको समझना बहुत ही ज़रूरी है। ओके, तो चलिए सबसे पहले हम देख लेते हैं आपका इसमें meaning of project report. Project report का मतलब देखिए यहाँ पे क्या लिखा गया, लिखा गया है कि Project Report किसी भी निवेश से संबंधित एक लिखित दस्तावेज होता है। इसमें वह डाटा होता है जिसके आधार पर परियोजना का मूल्यांकन किया जाता है। देखिए निवेश से मतलब आप लोग किसी भी काम में या किसी भी फैक्ट्री को अगर स्थापित कर रहे हैं तो आप लोग इन्वेस्टमेंट करते हैं। ओके, ऐसा तो है नहीं, कुछ आपको इन्वेस्ट करना पड़ेगा तो कभी आपको प्रॉफिट होगा तो कभी आपको लॉस होगा, ये सब आपको सोचना नहीं है, पहले आप इन्वेस्ट करेंगे अपना। ओके, तो इस, इससे इन्वेस्टिंग से संबंधित आपके टोटल दस्तावेज आपके सम, इसमें सम्मिलित किए जाते हैं कि कहाँ कितना खर्च आएगा, कहाँ कितने लेबर्स आपके काम करेंगे, कहाँ कितना धन खर्च होगा, इन सब के बारे में सोचा जाता है। और इसमें वही सब डाटा होते हैं जो हमने बताया, लेबर्स खर्च, स्थान का इंस्टॉलेशन एंड धन खर्च, इन सब का मूल्यांकन जो है इस परियोजना के माध्यम से ही किया जाता है। ओके, इसमें नेक्स्ट आगे और भी लिखा गया है कि एक Entrepreneurship की सफलता के लिए आवश्यक है कि उद्यमी को एक नया प्रोजेक्ट या उद्यम चलाने की पूर्ण जानकारी हो। Entrepreneurship आपको हमने बताया था Entrepreneurship क्या होता है, मतलब उद्यमिता क्या होता है। फर्स्ट चैप्टर ही आपका है Entrepreneurship. अगर आप लोग अपने व्यवसाय की सफलता चाहते हैं तो जो आपका एंटरप्रेन्योर मतलब जो आपका उद्यमी होता है उसको अपने किसी भी फैक्ट्री में जो भी प्रोडक्ट बनाना है उसको किस प्रकार से बनाना है, उसमें क्या हम ड्राइंग कर दें, कैसा डिज़ाइन कर दें, उसकी कॉस्ट भी कम आए और प्रोडक्ट की डिमांड भी मार्केट में अधिक हो जाए, इन सब की जब जानकारी रहेगी तभी आपकी फैक्ट्री जो है, कारखाना जो है, आपने जो कुछ भी बनाना स्टार्ट किया है तभी वह सफल हो पाएगा। आजकल बहुत सारे ब्रांडेड कंपनियां आपको देखने को मिलेंगी जो कि काफ़ी आगे हैं और उनका डुप्लीकेट माल जो है वो पीछे ही रह जाता है। तो ब्रांड रहेगा तो अपने आप में वह एक ब्रांड ही रहेगा। तो चैप्टर नंबर फर्स्ट से सेकंड तक यही सब आपको देखने को मिला। थर्ड चैप्टर भी इन्हीं दो चैप्टर से रिलेटेड है। ओके, सो आप लोग इसको अच्छे प्रकार से पढ़िएगा। पीछे के दो चैप्टर्स पढ़ाए जा चुके हैं, उसको भी ज़रूर पढ़िएगा। प्लेलिस्ट में आपको वीडियो मिल जाएगी IMED की। ओके, यहाँ पे नेक्स्ट लिखा गया है कि Project Report के अंतर्गत आर्थिक, तकनीकी, वित्तीय, प्रबंधकीय आदि जैसी सूचनाएं भी शामिल हो सकती हैं। मान लीजिए कोई भी प्रोडक्ट आप लोग बनाना चाहते हैं, आपके पास कमी है धन की, तो आप इकोनॉमिकली के अंतर्गत आ जाएंगे, टेक्निकल नॉलेज नहीं है और आपका वित्तीय व्यवस्था सही नहीं है, आपका मैनेजमेंट सही नहीं है, तो ये सब अगर सही नहीं है तो आप Project Report नहीं बना सकते, आप एक एंटरप्रेन्योर नहीं कहलाएंगे, आपकी जो भी लागत है वो सब आपका डूब जाएगा। इसीलिए Project Report में ये सब भी शामिल किए जाते हैं। इन सबको विशेष तौर पे देखा जा सकता है कि आर्थिक स्थिति क्या है, मैनेजमेंट कैसा है, टेक्निकल नॉलेज है कि नहीं है, ये सब भी आपका देखा जाता है Project Report बनाते समय। ओके, अतः हम कह सकते हैं कि उद्यमी द्वारा लगाए जाने वाले उद्यम से संबंधित समस्त आकलन को ही प्रायः Project Report कहते हैं। अतः हम एक सिंपल लैंग्वेज में ये भी कह सकते हैं जो आपका एक एंटरप्रेन्योर होता है, जितने भी अपना धन, शक्ति, श्रम, लेबर जो कुछ भी वर्क करके लगाता है, उसका हम क्रम से स्टेप बाय स्टेप, मान लीजिए आज दस रुपये खर्च हुआ, दस रुपये नोट कर लिया, कल बीस रुपये, कल का बीस रुपये, परसों का तीस रुपये, मतलब टोटल ये सब स्टेप बाय स्टेप अगर हम नोट करते हुए चल रहे हैं तो इसी को हम आकलन करके जोड़ के घटा के रोज़ का इतना खर्च आ रहा है, लेबर खर्च कितना आ रहा है, टाइम कितनी कंज्यूम हो रही है, ये सब जोड़ के इन सब का आकलन ही आपका Project Report कहलाएगा। ओके, तो आपका ये बता दिया हमने टोटल Project Report के बारे में, Project Report क्या होता है, इसके ऑब्जेक्टिव को आप समझते हैं, इसका ऑब्जेक्टिव क्या होता है, इसके उद्देश्य क्या हैं, इसको भी समझाते हैं। तो अच्छे प्रकार से आप लोग नोट्स खुद भी बना सकते हैं और जिनको हैंड रिटन नोट्स चाहिए वो हमने अभी पहले वीडियो के शुरुआत में बताया था किस नंबर पे व्हाट्सअप करना है, वहाँ से आपको दिया जाएगा pdf नोट्स जो कि पेड हैं। ओके, अब यहाँ आगे आपका आता है Objective of Project Report. तो इसको ध्यान से समझिए, Objective of Project Report, जो भी Project Report के उद्देश्य हैं इसको समझते हैं। देखिए इसमें लिखा गया है, यह दुर्लभ कच्चा माल प्राप्त करने में सहायक होता है। Project Report अगर आप लोग बनाते हैं तो आप लोग ये भी देख सकते हैं कि आपको कितना लाभ हो रहा है, कितना हानि हो रही है। इस माध्यम से जो भी आपको रॉ मटेरियल्स चाहिए उन सबको आप लोग आसानी से प्राप्त भी कर सकते हैं। सेकेंड है, यह उद्यमी को प्रोजेक्ट की टेक्निकल योग्यता शामिल योग्यता स्थापित करने में सहायक होता है। देखिए जो भी आपके एंटरप्रेन्योर होते हैं, मतलब मान लीजिए आप ही लोगों ने या हमने ही कोई प्रोजेक्ट बनाया है या कोई फैक्ट्री बना रहे हैं तो उसके लिए हमें प्रोजेक्ट रिपोर्टिंग करना बहुत ही आवश्यक होता है। तो इसके लिए टेक्निकल नॉलेज का होना आवश्यक है, तभी यह स्थापित आप लोग कर सकेंगे। थर्ड है, यह टीआईसी से अस्थायी रजिस्ट्रेशन प्राप्त करने के लिए सहायक होता है। देखिए अगर आप फैक्ट्री में कोई भी काम कर रहे हैं तो उसका एक ट्रेडमार्क होना चाहिए, एक स्पेशली लोगो होना चाहिए और वह सरकार द्वारा रजिस्ट्रेशन युक्त होना चाहिए। ओके, वह उसका रजिस्ट्रेशन ज़रूर होना चाहिए, तभी आप लोग कोई भी आप लोग अपना फैक्ट्री इंस्टॉल कर सकते हैं। टीआईसी से मतलब आपका जो जिला उद्योग केंद्र होता है, मतलब डिस्ट्रिक्ट इंडस्ट्रियल सेंटर जो होता है, वहाँ से रजिस्ट्रेशन प्राप्त कराने में आपका Project Report जो है वह काफ़ी मददगार होगा। फोर्थ नंबर आपका है, यह एस एफ सी बैंक से ऋण प्राप्त करने में भी सहायक होता है। यह एस एफ सी मतलब स्टेट फाइनेंशियल कॉरपोरेशन बैंक होता है, वहाँ से आप लोग अपनी कंपनी के लिए ऋण भी प्राप्त कर सकते हैं अगर आपके पास Project Report है तो। फिफ्थ है, इसमें संयंत्र, उपकरण, मशीनरी तथा अन्य साज सज्जा पर होने वाले डिप्रेसिएशंस का भी आभास मिलता है। मतलब कि अगर आप लोग कोई प्रोडक्ट बना रहे हैं तो उसमें क्या-क्या उपकरण यूज किए जा रहे हैं, ओके, उसमें साज सजावट के क्या-क्या खर्चे आ रहे हैं, इन सब में जो अवमूल्यन होता है मतलब जो ह्रास होता है जिसे डिप्रेसिएशंस बोलते हैं, इसका भी पता आप लोग Project Report के माध्यम से ही लगा सकते हैं। तो ये हो गया आपका Project Report का उद्देश्य। अब आपका आगे जो है वह आता है Preliminary Project Report. क्या आता है? Preliminary Project Report, मतलब जिसे आप लोग बोल सकते हैं प्रारंभिक Project Report. अभी तक आपने Project Report को देख लिया, लेकिन अब Project Report आपका स्टार्ट कर देना है। तो इसके लिए बोलते हैं फर्स्ट Preliminary Project Report. तो सबसे पहले अगर आपको कुछ भी करना है तो आपको क्या करना चाहिए, किसी भी प्रोजेक्ट को शुरू करने से पहले आप एक योजना तो ज़रूर बनाएंगे, योजना ज़रूर बनाएंगे, ओके। और वह आपका क्या होगा, योजना बनाना आपका महत्वपूर्ण क्यों होता है? योजना बनाना इसलिए महत्वपूर्ण होता है क्योंकि आपका उसमें कितना लेबर खर्च आएगा, ठीक, कितना आपका धन खर्च होगा, इन सब का पहले से जब आप जानकारी प्राप्त कर लेंगे तभी आप लोग अच्छी प्रकार से अपने प्रोडक्ट का निर्माण भी कर पाएंगे बिना रुके हुए, ओके। तो इसमें हम देखते हैं क्या-क्या आने वाला है। इसमें आपका लिखा गया है कि प्रोजेक्ट की प्रारंभिक परियोजना रिपोर्ट में कार्य की प्रगति का वर्णन किया जाता है। देखिए, Project Report आप तैयार कर लिए हैं तो इसमें जो Preliminary Project Report होता है इसमें ये देखा जाता है कि कार्य किस स्तर पर हो रहा है, कार्य अच्छे प्रकार से चल रहा है या नहीं चल रहा है। आप लोग गैंट चार्ट के बारे में पढ़े होंगे, जो मैकेनिकल इंजीनियरिंग के स्टूडेंट होंगे। गैंट चार्ट फर्स्ट चैप्टर में प्रोडक्शन मैनेजमेंट में, उसमें भी यही सब होता है। रेगुलर डेली का डेली देखा जाता है कि व्यक्ति अपना रोज़ का कार्य कितना कर रहा है, कौन व्यक्ति अपना कार्य स्टार्ट ही नहीं किया, ये सब आपका होता है। तो इसके द्वारा जो Preliminary Project Report होता है इसमें Project Report में कार्य के प्रगति का वर्णन किया जाता है, कार्य आपका सही से हो रहा है या नहीं हो रहा है। किसी भी प्रोजेक्ट की दक्षता उसकी योजना पर पूर्णतः निर्भर करती है। कोई भी प्रोजेक्ट आप बना रहे हैं, आपकी एफिशिएंसी के अनुसार ही जैसा आपने योजना बनाया है उस पर ही यह आपका डिपेंड करेगा। इसीलिए योजना बनाना अत्यंत महत्वपूर्ण हो जाता है। यह रिपोर्ट किसी प्रोजेक्ट की विशिष्ट गतिविधियों या घटनाओं का भी वर्णन करती है। तो आप लोग Preliminary Project Report को भी ध्यान से नोट डाउन जरूर करिएगा अपने नोट्स में, ताकि एग्जाम में आपके लिए बेनिफिट हो। ओके, नेक्स्ट आपका इसमें लिखा गया है कि प्रोजेक्ट योजना बनाते समय निम्न बिंदुओं पर भी ध्यान देना चाहिए। देखिए Project Report अगर आप बना रहे हैं तो इन सभी बातों को ध्यान देना चाहिए। फर्स्ट है अमाउंट ऑफ वर्किंग कैपिटल। क्या है? अमाउंट ऑफ वर्किंग कैपिटल, मतलब कि कोई प्रोडक्ट बना रहे हैं उसका आप प्रोजेक्ट रिपोर्टिंग अगर कर रहे हैं तो आपको क्या करना चाहिए कि कितने पूंजी की आवश्यकता होगी, चल पूंजी की, उसको देखना चाहिए, मतलब प्रेजेंट टाइम में कितना लग रहा है इसकी आवश्यकता पड़ेगी। सेकंड है फ्लोर स्पेस नीडेड। क्या है? सेकंड आपका है फ्लोर स्पेस नीडेड। इसके लिए क्या है, आपको आवश्यक कार्यस्थल की भी आवश्यकता पड़ेगी। तो ये सब पॉइंट्स हैं, इसको ध्यान से समझते हुए चलिएगा। थर्ड है मटेरियल रिक्वायरमेंट्स, मतलब मटेरियल की भी आपको आवश्यकता पड़ेगी। अरे जब सब रहेगा तभी तो आप Project Report बना पाएंगे। आप कितना मटेरियल लग रहा है इसको आपने अपने प्रोजेक्ट में आपने नोट कर लिया, कितना खर्च हो रहा है इसको नोट कर लिया, तो क्रम वाइज सब नोट करते चलेंगे तभी तो आपका एक अच्छी प्रकार से रिपोर्ट बनेगा। अब डॉक्टर क्या होते हैं, डॉक्टर क्या होते हैं, आपके सभी पार्ट्स को जांच कर लेते हैं, उसके बाद लिख देते हैं आपका बीपी कितना हो गया, ब्लड प्रेशर बढ़ा है कि नहीं घटा है, आपके अंग में क्या क्या कमी है क्या, वो तभी तो सब Project Report निकल के आता है। ठीक, रिपोर्ट ही तो आप लोग इंतज़ार करते हैं जांच कराने के बाद। तो कुछ उसी प्रकार इसमें भी है, कितना पूंजी खर्च हुआ ये लिखा गया, स्पेस कहाँ मिला ये भी देखा गया, कितने मटेरियल्स की आवश्यकता पड़ी ये भी देखा गया, प्रोडक्ट की डिजाइनिंग किस प्रकार से की जा रही है इसको भी उसमें नोट डाउन करना है, methods and process of production क्या तरीके हैं, उत्पादन प्रक्रम की क्या विधियां हैं इसको भी देखा जाएगा, मशीन्स एंड लेबर की रिक्वायरमेंट, कौन सी मशीन की हमें आवश्यकता पड़ेगी प्रोडक्ट को बनाने में, लेब कौन कौन से लेबर की आवश्यकता पड़ेगी, ये सब भी आपके आते हैं किसमें, प्रोजेक्ट तैयार करते समय ध्यान देने वाली ये सब बातें हैं, कुछ पॉइंट्स हैं। तो आपका ये हो गया क्या, ये हो गया आपका Preliminary Project Report. यहाँ आगे आपका आता है Objective of Preliminary Report, मतलब जो प्रारंभिक परियोजना रिपोर्ट होता है उसके क्या-क्या उद्देश्य होते हैं। तो इसमें फर्स्ट है आपका ऋण के रूप में आवश्यक पूंजी लेना आसान हो जाता है। जैसे कि आपका प्रोडक्ट बनाने में मान लीजिए उपकरण उसका जो लेना है उसका दस रुपया पड़ गया, लेबर चार्ज दस रुपया हो गया, इलेक्ट्रिक खर्च हो गया बीस यूनिट या इसका जो भी रेट हो, आपका टाइम सब कुछ, तो मान लीजिए आपका फोर्टी रुपये हो गया, आपके पास है ओनली टेन रुपये। तो आप क्या करेंगे, उस रिपोर्ट को दिखा देंगे जाके बैंक्स में या सबसे जो बैंक होगा उसमें आप दिखाएंगे कि मेरा फोर्टी खर्च हो रहा है, मेरे पास टेन है, तो आपको वहाँ से ऋण लेने में भी आवश्यकता आप ऋण लेने में भी आपको सुविधा प्राप्त हो जाएगी, आप लोग आसानी से अपना काम स्टार्ट कर सकते हैं। सेकेंड आपका क्या है, सेकेंड है इससे उद्योग के बारे में विस्तृत जानकारी पहले से ही प्राप्त हो जाती है। हमें कोई प्रोडक्ट बनाना है तो उसमें कितना खर्च आएगा इन सब की जानकारी पहले प्राप्त हो जाएगी, किसके माध्यम से, Preliminary Project Report के माध्यम से।
थर्ड है आपका उद्योग धंधे के लिए आवश्यक भूमि, भवन, मशीनरी, शोध, विकास तथा प्रशिक्षण इत्यादि कार्यक्रम पर लगने वाली पूंजी को भी आप खर्च कर, खर्च ज्ञात कर लेंगे। जितने भी आपके खर्च हो रहे हैं इन सबको भी आप लोग ज्ञात कर सकते हैं कितना खर्चा हमारा आ रहा है। नेक्स्ट है आपका इस रिपोर्ट से पूंजी की प्रकृति तथा कार्य हेतु निवेश इत्यादि की पूर्ण जानकारी प्राप्त हो जाएगी। ये सब पीछे के ये सब पॉइंट्स हैं, इन सबको ध्यान से लिखिए। और हाँ, जब आप पहले से सब कुछ निर्माण कर चुके होंगे, रिपोर्ट बना चुके होंगे, तो आपका कार्य जो है अंत तक रुकेगा नहीं, बिना बाधा के वह आपका आसानी से चलता रहेगा, आगे की तरफ वह बढ़ता रहेगा, बिना रुके हुए आपका काम रुकने वाला नहीं है। तो ये था objective of preliminary project report. तो इसको भी आप लोग अच्छे प्रकार से नोट डाउन जरूर करिएगा। नेक्स्ट आपका आता है Technical Feasibility. जो कुछ भी बताया जा रहा है आपके सिलेबस के एकदम अकॉर्डिंग सिलेबस चल ही रहा है, तो आप लोग इसको ध्यान से नोट डाउन कीजिएगा, एग्जाम में बहुत ही बेनिफिट होगा। कोई भी क्वेश्चन पूछा जाएगा तो आप पूरा लिखेंगे तभी आपको नंबर दिया जाएगा। ओके, तो कुछ Technical Feasibility हैं, कुछ टेक्निकल साध्यताएं हैं, इन सबको भी ध्यान में देना है, जिसमें आपका कुछ इंपॉर्टेंट है इसको समझाते हैं और ध्यान से आप लोग सुनते हुए जरूर चलिएगा। फर्स्ट फर्स्ट है आपका प्रौद्योगिकी और विनिर्माण प्रक्रिया। प्रौद्योगिकी और विनिर्माण प्रक्रिया, इसमें क्या होता है, इसमें जो भी आपका प्रौद्योगिकी आ गया, मतलब इसमें नई नई टेक्निकल के बारे में टेक्निकल नॉलेज आपके पास होना चाहिए। ओके, और प्रौद्योगिकी के आधार पे आपका जो भी इंडस्ट्री का प्रदर्शन है वो भी अच्छा होना चाहिए। ओके, और जो कुछ भी रहे प्रौद्योगिकी के आधार पे आप अच्छे अच्छे प्रोडक्ट का चयन भी कर सकते हैं। तो फर्स्ट जो है Technical Feasibility में वो आता है प्रौद्योगिकी और विनिर्माण प्रक्रिया, ये सब टेक्निकल नॉलेज के अंतर्गत आएंगी। इन सबको नोट डाउन आप लोग कर लीजिएगा, वैसे इसके बारे में लिखना नहीं है, बस नोट डाउन कर लीजिएगा, थोड़ा थोड़ा समझा देते हैं तो अच्छा रहेगा। सेकंड आपका है प्रोजेक्ट का स्थान। अब देखिए कोई भी प्रोजेक्ट अगर आप लोग बना रहे हैं, प्रोजेक्ट मतलब क्या, मतलब प्रोडक्ट बना रहे हैं, उसका आप लोग प्रोजेक्टिंग कर रहे हैं, तो प्रोजेक्ट का जो स्थान है उसको भी देख लेना चाहिए कि कच्चे माल की उपलब्धता या जो अन्य उपयोगिताएं हैं, इंस्टॉलेशन के वहाँ सुविधाएं हैं कि नहीं है, और वहाँ पे लेबर्स आसानी से मिल जाएंगे कि नहीं मिल जाएंगे, वहाँ इलेक्ट्रिक की व्यवस्था सही है कि नहीं। तो प्रोजेक्ट का स्थान भी सही से आप लोग चुनें ताकि आपको प्रोडक्ट बनाने में कोई भी दिक्कत ना आए। थर्ड आपका संयंत्र और मशीनरी। अब संयंत्र और मशीनरी क्या है, इसमें देखिए ऐसे आप लोगों को सामान लाना चाहिए, ऐसे मशीनरी का यूज करना चाहिए जो आजकल टेक्निकल नॉलेज के अंतर्गत चल रहे हैं। ऐसा नहीं कि पुरानी व्यवस्थाएं में जो चलते थे वही सब लाएं। अगर पुरानी व्यवस्था वाला सामान लाएंगे तो एक तो कुछ भी प्रोडक्ट बनाएंगे तो आपका टाइम बहुत लगेगा, ओके, और टाइम बहुत लगेगा, आपका सही टाइम पे प्रोडक्ट नहीं बन पाएगा। इसलिए आज के आधुनिक नॉलेज का यूज करके नए नए मशीन यूज करें प्रोडक्ट को बनाने में।
फोर्थ है कच्चे माल उपयोगिता और जनशक्ति, मतलब कच्चे माल की आपूर्ति कहाँ से अधिक हो रही है, कहाँ बिजली की व्यवस्था सही है, पानी की आपूर्ति कहाँ सही है, और बहुत प्रकार के मैनेजमेंट, इन सब का जहाँ से आसानी से आप लोग जहाँ से पा सकें बिजली पानी की व्यवस्था हो, उन सब का यूज किया जाना चाहिए। परियोजना की निगरानी और कार्यान्वयन, मतलब जो भी आप लोग कार्य कर रहे हैं उसकी हमेशा निगरानी करते रहना चाहिए, उसका हमेशा दो तीन बार चेकिंग करते रहना चाहिए ताकि प्रोजेक्ट आपका सही प्रकार से बन सके। ओके, तो ये सब था आपके सिलेबस में जो कि हमने बता दिया। टेक्निकल, अब एक लेक्चर इस चैप्टर का और आएगा, उसके बाद ये चैप्टर समाप्त हो जाएगा। कुछ भी नहीं, इन सब में बस लिखा लिखाया है, इसी को आपको सब समझना है, लिखना है, और इसमें कुछ भी नहीं है। ओके, तो आज का बस यहीं तक था। आने वाली वीडियोस में आपका चैप्टर जो है यह समाप्त हो जाएगा, उसके बाद आपका न्यू चैप्टर स्टार्ट कर दिया जाएगा, सेक्शन बी, जिसे मैनेजमेंट के नाम से आप लोग पढ़ेंगे, किसमें, IMED में।